जिसान खान तब सबसे ज़्यादा हाइलाइट हुए थे जब वह गोवा एरपोर्ट पर बात्रो पानकर पहुँचे थे और वह फ्लाइट में बात्रो पानकर ही ट्रेवल करना चाहते थे लेकिन उनके इस dress में होने के करण एयरपोर्ट ओथरिटी ने उन्हें ट्रेवल करने से रोक दिया एयरपोर्ट पर एएयर इंडिया के करमचारियों ने उन्हें बातरों में रोक कर उन्हें ट्रेवल करने की permission नहीं दी इस वीडियो को खुद जिसान खान ने अपने सोसल मिडिया साइट पर सेर किया था और यह बताया था कि वा बात्रों में ट्रेवल करने वाले पहला इंसान बनना चाहते थे लेकिन उन्हें एयर इंडिया करमचारियों ने रोक दिया यहीं से जिसान खान काफी पोपुलर हो जब उनसे इन सब के बारे में पूछा गया था तो उन्होंने यह कहा था कि उन्होंने अपने फैंस के इंटरेटेन के लिए ऐसा किया था और इसके बाद उन्हें ज़स्ट बीग बॉस 15 में भी पार्टिसिपेट करने का मौका मिला था और वहां भी वह बात्रोब में ही अभिनेता है जो ज्यादातर टीवी सो में काम करते हैं जिसान का जन्म 5 दिसंबर 1994 को मुंबई के एक मुस्लिम परिवार में हुआ है उन्होंने अपने अभिने कारियर की सुरुआत साल 2015 में टीवी सेरियल कुछ तो है तेरे मेरे दर्मिया में सुभोग होस के किरदार से कि लेकिन वे सबसे ज़्यादा पॉपुलर हुए थे साल 2019 में टीवी सो कुमकुम भागे में आरेन खन्ना के रोल से साल 2021 में जिसान खान एयरपोट वाले कंट्रोवर्सी के बाद बीक बोस 15 में भी नज़र आये थे 2021 में ही उन्होंने अपना यूटूब चाइनल भी स्टार्ट किया था जिसका नाम जेडे स्कुएट ब्लॉक्स है इन सबके अलावा जिसान खान पडियावरन बचाओ के लिए भी बहुत सारे काम करते हैं जिसान पडियावरन को बचाने के लिए नएने तडिकों को अपना जाते हैं और लोगों को अपनाने के लिए सजीस्ट भी करते हैं जिसान एक प्लास्टिक दोनेसन सेंटर पी चलाते हैं जिसका नाम जीसान है फिलहाल जीसान खान कंगनार अनावत के सोल लौक अप में नजर आ रहे हैं और यहां भी अपनी धाक जमा रहे हैं अगर जिसान खान की परसनल लाइफ की बात करें तो वह काफी हस्मुख है और जहां भी रहते हैं अपने साथ के लोगों को खुश रखते हैं ऐसा कहा जाता है कि जिसान अभिनेतरी रहाना पंडित के साथ रिलेशन्सिप में है लेकिन जिसान खान ने कभी भी सारीडिक बनावट की बात करें तो उनकी हाइट पाच फिप सात इंच है वहीं उनके आखों और बालों का रंग काला है दोस्तों आपको जिसान खान कंगना के सोल लोक अप में कैसे लग रहे हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताए और ऐसे ही वीडियो और जानकारी के बिकुलना बूले